फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ओएनजीसी को बिहार सरकार के द्वारा किन दो जिलों के गंगा बेसिन इलाके में पेट्रोलियम एक्सप्लोरेंस लाइसेंस यानी कि पीईएल की मंजूरी मिली है? तो बिहार सरकार ने बक्सर और समस्तीपुर, बक्सर और समस्तीपुर इन दो जिलों में ओएनजीसी को जो है मंजूरी दी है पेट्रोलियम एक्सप्लोरेंस लाइसेंस की। ठीक है, ओएनजीसी को बिहार सरकार ने किन दो जिलों के लिए पीईएल की मंजूरी दी है? बक्सर और समस्तीपुर की। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में स्थित देश के सबसे बड़े स्वर्ण भंडार में खनन कार्य शुरू करने की योजना बनाई गई है? तो बिहार का जो जमुई जिला है, जमुई जिले में देश का सबसे बड़ा स्वर्ण भंडार का जो खनन है उसका काम शुरू किया जाएगा बिहार के जमुई में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा हरी झंडी दिखाकर 23 मई 2022 को पटना से खरीफ महाअभियान 2022 की शुरुआत की गई? तो पटना से जो है खरीफ महाअभियान 2022 की शुरुआत कहाँ से हुई है? तो ये पटना से हुई। किस दिन हुई? 23 मई 2022 को हरी झंडी दिखाया गया। और ये किनके द्वारा दिखाया गया? नीतीश कुमार के द्वारा, जो बिहार के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार, इन्होंने हरी झंडी दिखाकर 23 मई, डेट भी आप लोग याद रखना कि 2022 को पटना से ये शुरू हुआ था खरीफ महाअभियान 2022। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में स्थित करकटगढ़ जलप्रपात को इको टूरिज्म के रूप में विकसित करने की घोषणा की गई है? तो बिहार का वो कौन सा जिला है जहाँ पे जहाँ पे करकटगढ़ जलप्रपात है, इसको इको टूरिज्म के रूप में विकसित करने की घोषणा बनाई गई है? तो ये कैमूर में है, कैमूर जिले, बिहार का जो कैमूर जिला है यहाँ पे स्थित है करकटगढ़ जलप्रपात। ठीक है, ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि ये जलप्रपात कहाँ पे, क्योंकि करंट अफेयर रिलेटेड है तो कुछ भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं वो बना करके। तो करकटगढ़ जलप्रपात जो है कहाँ पे है? कैमूर जिले में है। इसको इको टूरिज्म बनाने के रूप में विकसित करने की घोषणा दी गई की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, बिहार के गया जिले में किस नदी पे 411 मीटर लंबा रबर डैम का निर्माण बिहार के जल संसाधन विभाग के द्वारा करा गया है? तो बिहार के गया जिले में कौन सी नदी है जिसके ऊपर, नदी की बात हो रही, किस नदी के ऊपर 411 मीटर लंबा रबर डैम का निर्माण बिहार के जल संसाधन विभाग के द्वारा करा गया है? तो ये फल्गु नदी है। गया जिले में फल्गु नदी के ऊपर 411 मीटर लंबा रबर डैम का निर्माण कराया जाएगा। नेक्स्ट है, भारत के पहले green field grain based ethanol plant का शुभारंभ बिहार के किस जिले में किया गया है? तो भारत का पहला, ठीक है, भारत का पहला green field grain based ethanol plant, इसका जो शुभारंभ है ये पूर्णिया में हुआ है। ठीक है गाइस, देखो काफ़ी ज़्यादा ये यूज़फुल वीडियो है, इसलिए इसको एंड तक देखना, ठीक है, और एक से दो बार देखना, रिवीजन कर लेना अच्छे ढंग से। यहाँ से क्वेश्चंस डेफिनेटली बनेंगे, करंट अफेयर से बहुत ज़्यादा एग्जाम्स में क्वेश्चन आते हैं। और प्लीज़ मेरी मेहनत के लिए भी वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और कमेंट में आ, आप लोग मुझे अगर कुछ डाउट रह जाता है आपको तो प्लीज़ मुझसे पूछ सकते हैं, और नेक्स्ट टॉपिक के लिए भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट है, सौ करोड़ के लागत से बने बिहार के सबसे बड़े इस्कॉन मंदिर का लोकार्पण किस शहर में किया गया है? तो इसकी लागत कितनी है? सौ करोड़ की लागत है। बिहार का सबसे बड़ा इस्कॉन मंदिर, बिहार के सबसे बड़े इस्कॉन मंदिर का जो निर्माण है किस शहर में, लोकार्पण ये किस शहर में किया गया है? तो ये पटना में किया गया है, बिहार का सबसे बड़ा इस्कॉन मंदिर। नेक्स्ट, नीति आयोग की मार्च 2022 के लिए आकांक्षी जिला रैंकिंग में बिहार के किस जिले ने देश में प्रथम स्थान हासिल किया है? तो नीति आयोग का रिपोर्ट आया था आकांक्षी जिलों का, आकांक्षी जिलों रैंकिंग, इसमें बिहार का कौन सा जिला है जिसने देश में प्रथम स्थान हासिल किया? तो इसका नाम आप लोग जिले का नाम याद रखना, मुजफ्फरपुर। मुजफ्फरपुर जो है ये आकांक्षी जिला रैंकिंग में प्रथम स्थान पे है। नेक्स्ट है, ब्राजील में आयोजित चौबीसवें ग्रीष्मकालीन डेफलिम्पिक्स 2021 की बैडमिंटन प्रतियोगिता में हाजीपुर बिहार के किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता? तो ब्राजील में आयोजित हुआ था चौबीसवां ग्रीष्मकालीन डेफलिम्पिक्स, ठीक है, चौबीसवां ग्रीष्मकालीन डेफलिम्पिक्स 2021, इसमें बैडमिंटन जो प्रतियोगिता हुआ था इसमें स्वर्ण पदक स्वर्ण पदक जीता है ऋतिक आनंद ने। ये कहाँ से हैं? ये हाजीपुर बिहार से हैं, ऋतिक आनंद। नेक्स्ट है, बिहार में जातीय गणना कितने चरणों में करवाई जा रही है? बिहार में जो जातीय गणना है ये दो चरणों में करवाई जा रही है। नेक्स्ट है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय के प्रस्तावित भवनों की आधारशिला किस जिले में रखी है? तो नीतीश कुमार के द्वारा बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय, बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय जो है इसकी आधारशिला रखी गई है किस जिले में? पटना में। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार के किस जिले में फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट लगाए जाने की घोषणा की गई है? Floating solar floating solar power plant जो है ये लगाने जाने की घोषणा हुई है नवादा और कैमूर में, floating solar power plant. Next है, मई 2022 में औद्योगिकरण को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य सरकार द्वारा औद्योगिक निवेश प्रोत्साहन नीति यानी कि वस्त्र और और चमड़ा 2022 को मंजूरी दी गई है? तो मई 2022 में औद्योगिकरण को बढ़ावा देने के लिए जो है, औद्योगिकरण को बढ़ावा देने के लिए बिहार सरकार के द्वारा औद्योगिक निवेश प्रोत्साहन नीति 2022 को मंजूरी दिया गया। नेक्स्ट है, हाल ही में पटना हाईकोर्ट की किस प्रथम महिला जज की मृत्यु हो गई? तो पटना हाईकोर्ट की प्रथम महिला जज जो है वो जस्टिस इंदु प्रभा सिंह हैं, जिनकी हाल ही में मृत्यु हो गई है। सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे। नेक्स्ट है, पर्यावरण के अनुकूल उपायों का बेहतर उपयोग के लिए बिहार के किस स्टेशन को इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल द्वारा प्रतिष्ठित गोल्ड रेटिंग दिया गया है? पर्यावरण के अनुकूल उपायों का बेहतर उपयोग करने के लिए बिहार का कौन सा स्टेशन है जिसको इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल के द्वारा गोल्ड रेटिंग दिया गया है? तो यह है बापूधाम मोतिहारी स्टेशन। बापूधाम मोतिहारी में है, बापूधाम मोतिहारी रेलवे स्टेशन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी केंद्रीय शिक्षा विभाग की रिपोर्ट के अनुसार राज्यों में भाषा पे खर्च करने के मामले में बिहार किस स्थान पे है? तो राज्यों में भाषा के ऊपर खर्च करने के मामले में बिहार का जो स्थान है वो तीसरा है। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार के किस जिले में राज्य का दूसरा डॉपलर रडार लगाए जाने की घोषणा की गई है? हाल ही में बिहार का वो कौन सा जिला है जहाँ पे राज्य का दूसरा डॉप डॉपलर रडार जो है वो लगाए जाने की घोषणा करी गई? तो ये पूर्णिया में है। आप लोग को कमेंट बताना है कि पहला जो है डॉपलर रडार ये कहाँ पे लगा है। नेक्स्ट है, मई 2022 में जारी रिपोर्ट के अनुसार बिहार में शिशु मृत्यु दर घटकर कितनी हो गई है? तो मई 2022 में जो रिपोर्ट जारी हुई इसके अनुसार बिहार में शिशु मृत्यु दर जो है वो घट करके 27 हो गई है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस नाम से हाल ही में भोजपुरी का पहला ओटीटी ऐप लॉन्च किया गया है? तो भोजपुरी का पहला ओटीटी ऐप लॉन्च हुआ है जिसका क्या नाम है? चौपाल। चौपाल। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में 200 एकड़ में रामायण मंदिर का निर्माण काम 3 मई 2022 को शुरू किया गया? बिहार का वो कौन सा जिला है जहाँ पे 200 एकड़ में रामायण मंदिर का निर्माण जो है ये शुरू हुआ है, रामायण मंदिर, तो ये पूर्वी चंपारण में हुआ है। नेक्स्ट है, बिहार में जातीय गणना की शुरुआत कब से की गई? तो बिहार में जातीय गणना की शुरुआत 7 जनवरी 2023 से हुई है और ये कितने चरणों में हुई है? दो चरणों में हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बिहार सरकार ने पटना में कितने मीटर से अधिक ऊंचाई वाले सभी भवनों के विद्युत सुरक्षा ऑडिट का आदेश दिया है? तो बिहार सरकार के द्वारा पटना में जितने भी भवन हैं जो 15 मीटर से अधिक ऊंचाई के हैं उन सभी को विद्युत सुरक्षा ऑडिट का आदेश दिया गया है। नेक्स्ट है, बिहार के किन जिलों में 200 मेगावाट सौर ऊर्जा उत्पादन के लिए Bihar state power holding company limited तथा सतलुज जल विद्युत निगम के बीच समझौता हुआ है? तो बिहार के कौन से वो दो जिले हैं? तो बांका और जमुई। बांका और जमुई जो है ये बिहार के इन दोनों जिलों में 200 मेगावाट सौर ऊर्जा उत्पादन करने के लिए किनके किनके बीच समझौता हुआ है? Bihar state power holding company limited और सतलुज जल विद्युत निगम, इन दोनों के बीच समझौता हुआ है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एयरपोर्ट मैथिली भाषा में उद्घोषणा करने वाला भारत का पहला एयरपोर्ट बन गया है? तो मैथिली भाषा में कौन सा एयरपोर्ट है जहाँ पे अनाउंसमेंट करने वाला भारत का वो पहला एयरपोर्ट बन गया है? तो दरभंगा एयरपोर्ट। नेक्स्ट है, सितंबर 2022 में बिहार इन्वेस्टर्स मीट 2022 का आयोजन कहाँ पे किया गया? सितंबर 2022 में बिहार इन्वेस्टर मीट 2022 का आयोजन करा गया और ये कहाँ पे हुआ? पटना में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में घोषणा के अनुसार औरंगाबाद से जयनगर को जोड़ने वाले 271 किलोमीटर लंबे बिहार के पहले एक्सप्रेसवे का निर्माण कार्य किस वर्ष तक पूरा हो जाएगा? तो औरंगाबाद से जयनगर को जोड़ने वाले 271 किलोमीटर लंबा बिहार का पहला एक्सप्रेसवे का निर्माण कार्य जो है ये कब तक पूरा हो जाएगा? 2024 तक। औरंगा से जयनगर को जोड़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में पहली बार 27 अप्रैल 2023 से 11 दिवसीय कार्यक्रम गंगोत्सव का आयोजन किया गया? तो गंगोत्सव का जो आयोजन है ये कहाँ पे हुआ? बिहार में 27 अप्रैल 2023 से लेकर के, मतलब ये किया जाएगा, सॉरी 27 अप्रैल 2023 से होगा, 11 दिन के लिए ये होगा गंगोत्सव। नेक्स्ट है, मई 2022 में सीतामढ़ी के किस व्यक्ति को राष्ट्रपति के द्वारा विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया? तो सीतामढ़ी के हैं ये air marshal Amit Dev. Air marshal Amit Dev जो है ये सीतामढ़ी के हैं और इनको राष्ट्रपति के द्वारा विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है, मई 2022 में बिहार की पहली और देश की दूसरी सबसे बड़ी नदी जोड़ो परियोजना को राज्य की कैबिनेट ने शुरू करने की मंजूरी दी है। तो ये कौन सा परियोजना है जो बिहार का पहला और देश का दूसरा सबसे बड़ा नदी जोड़ो परियोजना है जिसको मंजूरी दी गई है? तो ये हो जाएगा कोसी मेची लिंक परियोजना। कोसी नदी को मेची नदी से लिंक करने की जो परियोजना है ये बिहार का पहला और देश का दूसरा सबसे बड़ा नदी जोड़ो परियोजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1700 एकड़ में फैले बिहार के सबसे बड़े टेक्सटाइल पार्क का निर्माण कहाँ किया जाएगा? 1700 एकड़ में पहले बिहार का सबसे बड़ा बिहार का सबसे बड़ा टेक्सटाइल पार्क, इसका निर्माण कहाँ पे होगा? बेतिया में, पश्चिम चंपारण बेतिया में बिहार के सबसे बड़े टेक्सटाइल पार्क का निर्माण किया जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य ई भंडारण व्यवस्था को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? ई भंडारण व्यवस्था को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य जो है वो है बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में हर पंचायत में मरीजों के स्वास्थ्य जांच को लेकर पैथोलॉजी जांच केंद्र खोलने का निर्णय लिया है? तो हर पंचायत में मरीजों के स्वास्थ्य जांच के लिए पैथोलॉजी जांच केंद्र खोलने का जो निर्णय है ये बिहार सरकार के द्वारा लिया गया है। नेक्स्ट है, बिहार टेक्सटाइल एवं लेदर पॉलिसी 2022 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? बिहार टेक्सटाइल और लेदर पॉलिसी 2022, इसके बारे में जितने भी कथन दिए गए हैं ये सारे ही सही हैं। कथन देख लेते हैं हम लोग। इसके तहत बिहार टेक्सटाइल एवं लेदर पॉलिसी 2022 के तहत संयंत्र एवं मशीनरी के लिए पूंजीगत निवेश पर लागत का 15% अनुदान दिया जाएगा, जो अधिकतम 10 करोड़ रुपए तक होगा।
उद्योग में कार्यरत कर्मचारियों को पाँच हज़ार रुपये प्रति माह की दर से पाँच वर्षों के लिए अनुदान दिया जाएगा। निर्यात के लिए संबंधित इकाइयों को तीस परसेंट परिवहन सब्सिडी दी जाएगी और इसके तहत पाँच साल तक माल ढुलाई पर दस लाख रुपए प्रति वर्ष का अनुदान जो है ये मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में आयोजित खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 के संबंध में सही कथन बताना है हमें। तो खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 कहाँ पे हुआ था? हरियाणा में। इस, इसके बारे में हमें सही कथन बताना है। कथन देखते हैं। बिहार ने एक स्वर्ण और एक कांस्य पदक जीता। ठीक है, बिहार ने खेलो इंडिया यूथ गेम में एक स्वर्ण और एक कांस्य पदक जीता है और तालिका में बिहार का नंबर अट्ठाईसवां है। तो अब ये वाला जो कथन ये सही है। बिहार ने एक स्वर्ण पदक और एक कांस्य पदक जीता और पदक तालिका में अट्ठाईसवें स्थान पर रहा। जहानाबाद के भोला कुमार ने भारोत्तोलन में स्वर्ण पदक जीता है और कैमूर जिले के जो शुभम कुमार है इन्होंने कुश्ती प्रतियोगिता में कांस्य पदक जीता। तो हरियाणा हरियाणा में खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 आयोजित हुआ जिसमें बिहार ने एक स्वर्ण पदक जीता और एक कांस्य पदक जीता। स्वर्ण पदक जो है ये जहानाबाद के भोला कुमार है, इन्होंने भारोत्तोलन में जीता और कांस्य पदक कैमूर जिले के शुभम कुमार ने कुश्ती प्रतियोगिता में जीता है। तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा जरूरतमंदों एवं असहाय लोगों के लिए किस जिले में निर्मित अमर प्रेम भवन का लोकार्पण किया गया? तो नीतीश कुमार के द्वारा जरूरतमंदों और असहाय लोगों के लिए अमर प्रेम भवन का जो निर्माण लोकार्पण है ये पटना जिले में किया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में गंगा नदी पे किस जिले में देश का सबसे लंबा स्टील ब्रिज बन करके तैयार हो गया है? तो गंगा नदी पे देश का सबसे लंबा स्टील ब्रिज बन करके तैयार हुआ है, ये किस जिले में? पटना में। नेक्स्ट है, बिहार में चौथा कृषि रोड मैप कब से लागू होगा? बिहार में चौथा कृषि जो रोड मैप है ये एक अप्रैल 2023 से लागू होगा। नेक्स्ट है, कर्नाटक के चित्रदुर्ग जिले में मनाए गए भागीरथ जयंती के अवसर पर बिहार के किस व्यक्ति को भागीरथ श्री सम्मान से सम्मानित किया गया? तो भागीरथ श्री सम्मान, भागीरथ जो श्री सम्मान है ये तत्कालीन उप मुख्यमंत्री रेणु देवी जो है उप मुख्यमंत्री बनी थी ये, इनको दिया गया है भागीरथ श्री सम्मान। ये कहाँ पे हुआ था? कर्नाटक के चित्रदुर्ग जिले में भागीरथ भागीरथ जयंती हुआ था, यहाँ पे भागीरथ श्री सम्मान से इनको नवाजा गया रेणु देवी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बिहार के गिद्देश्वर पर्वत पर प्राचीन शैत्र चित्र पाए गए हैं। गिद्देश्वर पर्वत बिहार के किस जिले में स्थित है? तो बिहार के गिद्देश्वर पर्वत पे प्राचीन जो है शैत्र चित्र जो है वो पाया गया है। ये गिद्देश्वर पर्वत किस जिले में है? तो गिद्देश्वर पर्वत जमुई में है। नेक्स्ट है, बिहार में कहाँ पर एसटीएफ का ट्रेनिंग सेंटर बनकर के तैयार हो गया है जहां पुलिस बिहार पुलिस के जवानों को कमांडो ट्रेनिंग दी जाएगी। तो बिहार पुलिस के जवानों को कमांडो ट्रेनिंग जो है मिलेगी एसपीएफ ट्रेनिंग सेंटर ये कहाँ पर बनकर के रेडी हो चुका है? बोध गया में।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? कथन देखते हैं। जाति आधारित जनगणना करने वाला महाराष्ट्र के बाद बिहार दूसरा राज्य बन गया है। ये बिल्कुल सही है। जाति आधारित जो जनगणना है ये सबसे पहले महाराष्ट्र राज्य ने शुरू किया और बिहार जो है ये दूसरा राज्य है। दूसरा कथन है, बिहार में नब्बे वर्ष नब्बे वर्ष के बाद जाति आधारित जनगणना की जा रही है, ये भी सही है। इसके लिए बिहार सरकार 500 करोड़ रुपए खर्च करेगी और मई 2023 तक इस सर्वे को पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। ऑप्शन सी राइट होगा, सारे कथन जो है वो सही हैं। तो आपको याद रखना है कि पहला राज्य महाराष्ट्र था, बिहार जो है वो दूसरा राज्य बना है जो जाति आधारित जनगणना करेगा और ये नब्बे नब्बे जो वर्षों के बाद हो रही है। इसके लिए बिहार सरकार 500 करोड़ रुपए खर्च करेगी और इसको पूरा करने का लक्ष्य मई 2023 तक रखा गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कथन आ, कौन सा कथन सत्य है वो बताना है। बिहार सरकार के उद्योग विभाग को एमएसएमई के सेक्टर में बेहतरीन प्रदर्शन के लिए नेशनल एमएसएमई अवार्ड मिला है, तो बिल्कुल सही है ये। बिहार सरकार के उद्योग विभाग को एमएसएमई के सेक्टर में बेहतरीन प्रदर्शन करने के लिए नेशनल एमएसएमई अवार्ड प्राप्त हुआ है। आपको बताना है बिहार के उद्योग मंत्री कौन है, कमेंट में बताइए, और अगर नहीं पता है तो बिहार मंत्रिमंडल के ऊपर मैंने वीडियो बनाया है जिसका आपको कमेंट में लिंक दिया हुआ है, आप लोग वहाँ से देख लेना अगर आपको इसका आंसर नहीं आता। अगर आता है तो कमेंट करें। नेक्स्ट है, उड़ीसा के बाद बिहार ने एमएसएमई सेक्टर में देश में दूसरा स्थान प्राप्त किया, तो ये दोनों कथन सही हैं, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरी कोयल जलाशय योजना के संबंध में सही कथन बताना है। उत्तरी कोयल जलाशय योजना, इस योजना से बिहार के 1.12 लाख हेक्टेयर में सिंचाई क्षमता का विकास होगा। कितने लाख हेक्टेयर? 1.12 लाख हेक्टेयर। नेक्स्ट है, बावन साल के बाद इस महत्वाकांक्षी परियोजना के निर्माण का रास्ता साफ हो गया है। मंडल डैम का मंडल डैम इस परियोजना का भाग है। उत्तरी कोयल सोन की सहायक नदी है। ऑप्शन डी राइट होगा, सारे कथन सही है। तो उत्तरी कोयल जो जलाशय योजना है ये सोन, उत्तरी कोयल नदी और सोन की सहायक नदी है, है ना, ये चीज़ याद रखना। और ये 1.12 लाख हेक्टेयर में सिंचाई करने की क्षमता देगा ये। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस पुस्तक के लिए लेखक मुरली मनोहर श्रीवास्तव को इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड 2022 से नवाजा गया? तो कौन सी पुस्तक है जिसके लिए मुरली मनोहर मुरली मनोहर श्रीवास्तव को इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड 2022 से नवाजा गया है? इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड 2022 से किसको नवाजा गया? मुरली मनोहर को। इनकी पुस्तक सहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्लाह खान, सहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्लाह खान, इस पुस्तक के लिए मुरली मनोहर को इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड 2022 से नवाजा गया। नेक्स्ट है, पटना के पाटलिपुत्रा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में आयोजित सातवें जूनियर रग्बी चैंपियनशिप में किस राज्य के बालिका और बालक वर्ग ने खिताब जीता है? तो पटना के पाटलिपुत्रा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में आयोजित हुआ था सातवां जूनियर रग्बी चैंपियनशिप। यहाँ पे किस राज्य के बालिका और बालक वर्ग ने खिताब जीता? तो ये बिहार के बच्चों ने जीता। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार के किन जिलों को धूम्रपान मुक्त जिला घोषित होने पर राज्य स्तरीय सम्मान समारोह में पुरस्कृत किया गया है? तो धूम्रपान मुक्त जिला, इसका अवार्ड जो है ये किस किस को, किस किस राज्य सॉरी जिलों को मिला है? मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी और शिवहर। यहाँ पे जो है लोग धूम्रपान नहीं करते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में चर्चा में रही खगड़िया जिले की श्रेया त्यागी का संबंध किस क्षेत्र से है? श्रेया त्यागी खगड़िया जिले से हैं और ये चर्चा में रही हाल ही में ये किस संबंध किससे मतलब क्षेत्र से ये संबंधित है? तो ये योग कला से संबंधित है श्रेया त्यागी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो सौ इकसठ करोड़ रुपए की लागत से बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा राज्य का सबसे बड़ा परीक्षा भवन कहाँ बनाया जा रहा है, जिसमें पच्चीस हजार बच्चे एक साथ परीक्षा दे सकते हैं? तो दो सौ इकसठ करोड़ रुपए की लागत से बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा परीक्षा भवन बनाया जा रहा है जिसमें पच्चीस हजार बच्चे एक साथ परीक्षा दे सकते हैं। ये कहाँ पे बन रहा है? पटना में। नेक्स्ट है, किस रेल मंडल क्षेत्र के न्यू जलपाईगुड़ी रेलवे स्टेशन से ढाका के बीच चलने वाली मिताली एक्सप्रेस का परिचालन जून 2022 से किया गया? तो आ, कौन सा रेल मंडल क्षेत्र है ये जहां से न्यू जलपाईगुड़ी रेलवे स्टेशन से ढाका के बीच चलने वाली जो मिताली एक्सप्रेस है इसका परिचालन जून 2022 से किया गया? तो ये कटिहार मंडल। नेक्स्ट है सेट वन का लास्ट क्वेश्चन, पटना में आयोजित नौवीं सीनियर राष्ट्रीय रग्बी प्रतियोगिता के महिला वर्ग में बिहार की टीम ने किस राज्य को हराकर पहली बार नेशनल चैंपियनशिप जीता है? तो पटना में आयोजित हुआ था नौवां सीनियर राष्ट्रीय रग्बी प्रतियोगिता, जिसमें बिहार की टीम ने जो है पहली बार नेशनल चैंपियनशिप जीता है। ये किस राज्य को हराया? पश्चिम बंगाल को। गाइस सेट वन का यहाँ पे कंप्लीट होता है। नेक्स्ट आ जाते हैं हम लोग सेट टू पे। सेट टू का पहला क्वेश्चन देखते हैं। World wild life fund India के द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार जुलाई 2022 तक बिहार में बाघों की संख्या कितनी थी? तो बिहार में जो है बाघों की संख्या ये 67 थी, ठीक है, इसको याद रखना। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में नकलचियों के विरुद्ध ऑपरेशन शैडो चलाया गया? नकलचियों के विरुद्ध ऑपरेशन शैडो जो है ये किस जिले में चलाया गया? मुंगेर में। नेक्स्ट है, वित्तीय वर्ष 2016 से 17 से 2021-22 के बीच प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत बिहार में किस जिले ने प्रथम स्थान हासिल किया है? तो वित्तीय वर्ष 2016-17 से लेकर के 2021-22 के बीच प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत पहला स्थान जो है ये बिहार के किशनगंज जिले को हासिल हुआ है। नेक्स्ट है, गुजरात में आयोजित राष्ट्रीय ओपन मास्टर्स एथलेटिक्स चैंपियनशिप में बिहार के किस खिलाड़ी ने दो स्वर्ण पदक जीता? राष्ट्रीय open masters athletics championship Gujarat में आयोजित हुआ था। यहाँ पे बिहार के वो कौन से खिलाड़ी हैं जहाँ जिन्होंने दो स्वर्ण पदक जीता? तो अंजू कुमारी, इन्होंने दो स्वर्ण पदक जीता।
नेक्स्ट है, पुरातत्व इतिहास और विरासत अध्ययन के क्षेत्र में संयुक्त अनुसंधान के लिए बिहार विरासत विकास समिति और किस देश में स्थित स्थित कार्डिफ विश्वविद्यालय के बीच समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किया गया? पुरातत्व इतिहास और विरासत अध्ययन के क्षेत्र में संयुक्त अनुसंधान के लिए बिहार विरासत विकास समिति और किस देश का है ये कार्डिफ विश्वविद्यालय जिसके बीच समझौता हुआ? तो कार्डिफ विश्वविद्यालय जो है ये ब्रिटेन का है, कार्डिफ विश्वविद्यालय, इनके बीच समझौता हुआ। नेक्स्ट है, 14 जुलाई 2022 को बिहार के किस जिले में किन्नर महोत्सव 2022 का आयोजन हुआ? किन्नर महोत्सव 2022 का आयोजन पटना में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जून 2022 में स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया के द्वारा राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण के पांचवें दौर की राष्ट्रीय रिपोर्ट जारी की गई, इसके संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया के द्वारा जून 2022 में राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण का पांचवा दौर, इसकी राष्ट्रीय रिपोर्ट जारी गई, जारी की गई, जिसके संबंध में कथन दिए गए हैं। बिहार में N F H S four यानी कि राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण, इसकी तुलना में N H, N F H S five में प्रजनन दर जो है थ्री पॉइंट फोर से घट करके तीन हो गया है, तीन दशमलव जीरो, तीन दशमलव चार से घट करके तीन दशमलव जीरो हो गया। तो इसको याद रखना कि ये घट गया। बिहार में लिंग अनुपात जो है एक हज़ार बासठ से बढ़कर के एक हज़ार नब्बे हो गया है, तो ये चीज़ भी एकदम याद रखना, लिंगानुपात बढ़ गया है। नेक्स्ट है, बिहार में नवजात शिशु मृत्यु दर जो है ये N F H S four में थर्टी सिक्स पॉइंट सेवन थी, जो कि घट करके थर्टी फोर पॉइंट फाइव हो गई है। तो ये सब डाटा आपको याद रखना है, ठीक है, डाटा से एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है। ऑप्शन डी राइट होगा, इसके सारे कथन सही है। नेक्स्ट है, श्रीलंका के वास्कादुआ में चल रहे एशियाई स्कूल शतरंज प्रतियोगिता में बिहार के किस खिलाड़ी ने अंडर 11 वर्ग में भारत के लिए स्वर्ण पदक जीता? तो श्रीलंका का के कौन सा जगह है? वास्का दुआ। वास्का दुआ ये कहाँ पे है? श्रीलंका में है। श्रीलंका के वास्का दुआ में एशियाई स्कूल शतरंज प्रतियोगिता हुआ, जहाँ पे बिहार के रियान मोहम्मद ने अंडर 11 वर्ग में भारत के लिए स्वर्ण पदक जीता। बिहार के हैं रियान मोहम्मद। नेक्स्ट है, बिहार राज्य का पहला स्थायी ट्रैफिक पार्क किस जिले के वीर कुंवर सिंह पार्क में बनाया गया? वीर कुंवर सिंह पार्क जहाँ पे बिहार राज्य का पहला स्थायी ट्रैफिक पार्क बनाया गया, ये किस जिले में बनाया गया? पटना में। नेक्स्ट है, 2020-21 में वार्षिक मछली उत्पादन में बिहार का रैंक क्या है? वार्षिक मछली उत्पादन में बिहार का रैंक है चौथा। नेक्स्ट है, बिहार कृषि विश्वविद्यालय के द्वारा विकसित सबौर कृष्णकली किस सब्जी की एक नई किस्म है? सबौर कृष्णकली किस सब्जी की एक नई किस्म है? बैंगन की। सबौर कृष्णकली। नेक्स्ट है, सत्य कथन बताना है बिहार विधानसभा में विधायकों की संख्या से रिलेटेड। राजनीतिक दल हैं, विधायकों की संख्या है। जनता दल के कितने विधायक हैं? 45, भारतीय जनता पार्टी के 77, भारतीय जनता दल के 80। ऑप्शन डी राइट होगा। ठीक है, सारे कथन सही है और ये आंकड़ा आपको याद रखना है। नेक्स्ट है एन आई आर एफ 2022 रैंकिंग के संबंध में सही कथन बताना है। एन आई आर एफ 2022, इसमें पहला कथन है आई I T Madras देश का सबसे बेहतरीन संस्था बना हुआ है, तो बिल्कुल आ, सही है ये। I I S C Bangalore university category में टॉप पर है। बिहार के दो शिक्षण संस्थान आई I T Patna और N I T Patna top hundred में है। ऑप्शन डी राइट होगा। तो आपको याद रखना है एन आई आर एफ 2022 की रैंकिंग में आई I T Madras जो है देश का सबसे बेहतरीन संस्था है और यूनिवर्सिटी कैटेगरी में आई आई I S C Bengaluru जो है टॉप पे है। बिहार के दो कौन से संस्थान टॉप हंड्रेड में आए हैं? तो आई I T Patna और एन I T Patna. Next, हाल ही में गैंगेटिक डॉल्फिन के संरक्षण के लिए बिहार के किस जिले में सात दिवसीय संरक्षण कार्यक्रम का आयोजन किया गया? गैंगेटिक डॉल्फिन के संरक्षण के लिए सात दिवसीय संरक्षण कार्यक्रम का आयोजन बिहार के पटना में हुआ। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार के प्रोफेसर जाहिद अशरफ को राष्ट्रपति ने विजिटर अवार्ड से सम्मानित किया है। उनका संबंध बिहार के किस जिले से है? तो प्रोफेसर जाहिद अशरफ को राष्ट्रपति के द्वारा विजिटर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये बिहार के किस जिले से संबंधित है? खगड़िया से। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार के पर्यटन विभाग ने सावन में देवघर जाने वाले कांवड़ियों की सुविधा के लिए किस ऐप को लॉन्च किया है? तो पर्यटन विभाग के द्वारा सावन में देवघर जाने वाले कांवड़ियों की सुविधा के लिए ऐप लॉन्च किया गया है, कांवड़ यात्रा ऐप 2022। पर्यटन मंत्री कौन है बिहार के? कमेंट में बता सकते हैं क्या? मैंने पढ़ाया हुआ है इसलिए आ, मैं पूछ रही हूँ। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है देख लो, नहीं आता है तो जानना ज़रूरी है। नेक्स्ट है, बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर भागलपुर कहाँ नीलगाय अनुसंधान केंद्र स्थापित करेगा? तो सबौर भागलपुर के द्वारा नीलगाय अनुसंधान केंद्र स्थापित किया जाएगा वीर कुंवर सिंह कृषि विश्वविद्यालय डुमरांव में। नेक्स्ट है, बिहार के कितने जिलों में 2400 बच्चों को पढ़ाई के लिए तीन सौ छप्पन दशमलव पाँच छः करोड़ की लागत से आवासीय विद्यालय का निर्माण किया जाएगा? बिहार के कितने जिलों में 2400 बच्चों की पढ़ाई के लिए जो है आवासीय विद्यालय का निर्माण किया जाएगा? तो बारह विद्यालयों, बारह जिलों में, सॉरी। नेक्स्ट है, बिहार सरकार ने आदेश जारी कर किस जाति से अनुसूचित जनजाति का दर्जा वापस ले लिया है? तो अनुसूचित जनजाति का दर्जा जो है ये वापस ले लिया है लोहार जाति से।
नेक्स्ट है, हाल ही में टीबी रोग के उन्मूलन के लिए बिहार सरकार के मत्स्य पालन विभाग ने पायलट प्रोजेक्ट के रूप में कौन सी योजना शुरू की? देखो गाइज बहुत कुछ यहाँ पे स्टार्ट हुआ है और देखो जैसे मत्स्य पालन विभाग, पर्यटन विभाग, ये सब तो मत्स्य पालन मंत्री कौन है, पर्यटन मंत्री कौन है, उद्योग मंत्री कौन है, इन सबको अवार्ड मिला है, सारे काम हो रहे हैं। तो प्लीज़ मंत्रिमंडल का लिस्ट आप लोग देख लेना, ठीक है। टीबी रोग के उन्मूलन के लिए पायलट प्रोजेक्ट के रूप में कौन सी योजना शुरू की गई है? फिश ऑन व्हील्स योजना, फिश ऑन व्हील्स योजना। नेक्स्ट है, देश की पहली वन हेल्थ लैब का उद्घाटन बिहार के किस जिले में हुआ है? देश का पहला, भारत का पहला वन हेल्थ लैब, इसका उद्घाटन किया गया है बिहार में, बिहार के मुजफ्फरपुर जिले में। नेक्स्ट है, बिहार विधानसभा भवन के शताब्दी समापन समारोह के मुख्य अतिथि कौन थे? बिहार विधानसभा भवन के शताब्दी समापन समारोह के मुख्य अतिथि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार विधानसभा भवन की शताब्दी को चिन्हित करने के लिए बनाए गए शताब्दी स्मृति स्तंभ के संबंध में सही कथन। तो शताब्दी स्मृति स्तंभ बनाया गया, स्तंभ की आधारशिला पिछले साल 21 अक्टूबर 2021 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने रखी थी, बिल्कुल सही है। इस स्मृति स्तंभ का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। स्तंभ के शीर्ष पे बिहार का प्रतीक बोधि वृक्ष है, जिसे कांसे से अरुण पंडित के द्वारा बनाया गया है। तो ये बोधि वृक्ष किसने बनाया? अरुण पंडित ने। ऑप्शन डी राइट होगा, उपर्युक्त सारे कथन सही हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में प्रकाशित निम्नलिखित पुस्तक और उनके लेखकों के संबंध में कौन सुमेलित है? सुधीर कुमार कटरियार के द्वारा जो पुस्तक लिखी गई है saga of three top courts of India, saga of three top courts of India Sudhir Kumar ने लिखा है। डॉक्टर एच एन दिवाकर की पुस्तक है from P H C to super speciality orthopaedic hospital, from P S C to super speciality orthopaedic hospital. Arya और मोयत्री के द्वारा लिखा गया है field facilitator guide for S B E P. Option D right होगा। ये आपको बुक्स के नाम है और राइटर का नाम याद रखना है। नेक्स्ट है, बिहार स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय के पहले कुलपति कौन बनाए गए हैं? बिहार स्वास्थ्य विज्ञान विद्यालय के विश्वविद्यालय के पहले कुलपति जो है ये कौन बनाए गए हैं? डॉक्टर सुरेंद्र नाथ सिन्हा। नेक्स्ट है, बिहार का पहला ऑक्सीजन पार्क किस जिले में बनाया जा रहा है? बिहार का पहला ऑक्सीजन पार्क गोपालगंज में बन रहा है। नेक्स्ट है, हाल ही में चर्चा में रही दुर्गावती जलाशय परियोजना किस जिले में स्थित है? दुर्गावती जलाशय परियोजना ये कैमूर जिले में है।
नेक्स्ट है, जल शक्ति मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा संचालित जल जीवन मिशन के तहत हर घर जल योजना की रैंकिंग में किस जिले को बिहार के सभी अड़तीस जिलों में पहला स्थान हासिल हुआ है? तो कौन सा जिला है जिसको बिहार में पहला स्थान हासिल हुआ है? तो ये अरवल डिस्ट्रिक्ट को। नेक्स्ट है, लड़कियों और महिलाओं के लिए माहवारी स्वच्छता पे रोड मैप तैयार करने वाला बिहार विश्व का कौन सा राज्य, सॉरी देश का कौन सा राज्य है? तो लड़कियों और महिलाओं के लिए माहवारी स्वच्छता पे रोड मैप तैयार करने वाला बिहार जो है ये देश का कितने नंबर का राज्य बन गया? पहला पहला राज्य बन गया है, भारत का पहला राज्य जो लड़कियों और महिलाओं के लिए माहवारी स्वच्छता पे रोड मैप तैयार करेगा। नेक्स्ट है, इंदिरा गांधी एथलेटिक्स स्टेडियम गुवाहाटी में खेले गए हीरो जूनियर अंडर 17 महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप 2022-23 में किस टीम ने बिहार को हरा कर खिताब जीता? तो इसमें बिहार को हरा करके खिताब जीता है दादर नागर हवेली के द्वारा। दादर नागर हवेली जो टीम है अंडर 17 महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप, इसने बिहार को हरा करके खिताब जीता है। ये कहाँ पे आयोजित हुआ था? गुवाहाटी में खेला गया था, इंदिरा गांधी एथलेटिक्स स्टेडियम में। नेक्स्ट है, अड़सठवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में बिहार के किस लेखक के द्वारा लिखे गए मराठी फिल्म सूमी को सर्वश्रेष्ठ बाल फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो मराठी फिल्म है सूमी, इसको सर्वश्रेष्ठ बाल फिल्म का पुरस्कार मिला। इसको किस आ, इसको आ, किस लेखक ने लिखा है? ये बिहार के हैं और इनका नाम है संजीव कुमार झा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु गुणवत्ता नेटवर्क स्थापित करने के लिए किस संस्थान के द्वारा उत्तर प्रदेश और बिहार के ग्रामीण ब्लॉक में लगभग 1400 सेंसर स्थापित किया जाएगा? वायु गुणवत्ता नेटवर्क स्थापित करने के लिए उत्तर प्रदेश और बिहार के ग्रामीण ब्लॉकों में लगभग 1400 सेंसर स्थापित किए जाएंगे और ये किया जाएगा आईआईटी कानपुर के द्वारा। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार के किस जिले में राज्य का पहला क्लाइमेट चेंज लर्निंग लैब खोला गया है? राज्य का पहला क्लाइमेट चेंज लर्निंग लैब खोला गया है पटना में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस ई कॉमर्स कंपनी ने बिहार में आपूर्ति श्रृंखला संचालन एकेडमी परियोजना को शुरू करने के लिए बिहार राज्य कौशल विकास मिशन के साथ एक समझौता किया है? तो कौन सा वो ई कॉमर्स कंपनी है? तो इसका नाम है फ्लिपकार्ट। फ्लिपकार्ट ने बिहार में जो है आपूर्ति श्रृंखला संचालक एकेडमी परियोजना को शुरू करने के लिए बिहार राज्य कौशल विकास मिशन के साथ समझौता किया है। नेक्स्ट है, हाल ही में नौ बार विधायक रह चुके बिहार के किस पूर्व मंत्री का बेरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो ये रमई राम है, रमई राम, इनका नाम याद रखना, रमई राम, ये नौ भी नौ बार विधायक रह चुके हैं, इनका निधन हो गया बिरासी वर्ष की आयु में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 5 जुलाई 2022 को एनएफएसए के लिए राज्य रैंकिंग सूचकांक के पहले संस्करण के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? 5 जुलाई 2022 को जारी एनएफएसए के लिए राज्य रैंकिंग सूचकांक के पहले संस्करण के संबंध में कथन दिए गए हैं। इसमें उड़ीसा पहले स्थान पर रहा, बिहार को सातवां स्थान प्राप्त हुआ। तो दोनों कथन सही है, ऑप्शन सी राइट होगा। उड़ीसा पहले स्थान पर रहा और बिहार सातवें स्थान पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में बिहार के सारण जिले की किस महिला ने दुनिया के सबसे ऊंची सड़क उमलिंगा पर साइकिल से सफर तय करने वाली दुनिया की पहली महिला साइकिलिस्ट बन गई है? मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिहार के सारण जिले की है ये, इनका नाम क्या है? श्वेता तिवारी। श्वेता तिवारी जो कि बिहार के सारण जिले की हैं और ये दुनिया की सबसे ऊंची जो सड़क है उमलिंगा, यहाँ पे साइकिल से सफ़र तय करने वाली दुनिया की पहली महिला साइकिलिस्ट बन गई हैं श्वेता तिवारी। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सभी जिलों में गरीबों को बसाने के लिए मोदी नगर और नीतीश नगर बनाए जाने की घोषणा की है? तो मोदी नगर और नीतीश नगर जो है ये बनाया जाएगा बिहार में, गरीबों को बसाया जाएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार के किस जंक्शन पे पहला ब्रेल लिपि मैप लगाया गया है? पहला ब्रेल लिपि मैप जो है ये बिहार के किस जंक्शन पे लगाया गया है? पटना जंक्शन पे। नेक्स्ट है, बिहार में हर घर झंडा कार्यक्रम कब से कब तक चलाया गया? बिहार में हर घर झंडा कार्यक्रम जो है ये 8 अगस्त से 15 अगस्त तक चलाया गया। नेक्स्ट है, basic road statistics in India 2018-19 के अनुसार ग्रामीण सड़कों के सबसे बड़े नेटवर्क में बिहार का कौन सा स्थान है? Basic road statistics in India 2018-19 के अनुसार ग्रामीण सड़कों के सबसे बड़े नेटवर्क में बिहार का स्थान तीसरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 15 से 25 जुलाई तक बिहार सरकार के उद्योग विभाग द्वारा किस शहर में बिहार क्राफ्ट फेयर या बिहार शिल्प मेला लगाया गया? तो बिहार शिल्प मेला या फिर बिहार क्राफ्ट फेयर जो है ये हैदराबाद में लगाया गया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? मुंबई के मरीन ड्राइव के तर्ज पे अड़तीस सौ इक्यासी करोड़ की लागत से पटना में जेपी गंगा पथ बनाया जा रहा है। तो मुंबई में जो मरीन ड्राइव है इसी के तर्ज पे पटना में जेपी गंगा पथ बनाया जा रहा है। गंगा पथ की पूरी परियोजना के अंतर्गत दीघा से दीदारगंज कुल ट्वेंटी पॉइंट जो है फाइव किलोमीटर लंबाई रहेगा इसका, ठीक है, दीघा से दीदारगंज तक कुल इसका लंबाई मुंबई के मरीन ड्राइव के तर्ज पे बन रहा है। इसका नाम क्या है? जेपी गंगा पथ। जेपी गंगा पथ, दोनों कथन सही होंगे। नेक्स्ट है, नीति आयोग के द्वारा हाल ही में जारी राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक में बिहार का रैंक क्या है? राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक में बिहार का रैंक पंद्रहवां है। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को आयुष्मान योजना के तहत सर्वाधिक हार्ट सर्जरी करने के लिए सम्मानित किया गया? सबसे ज़्यादा हार्ट सर्जरी करने के लिए सम्मानित किया गया है डॉक्टर सील अवनीश को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले कक्षा एक के बच्चों की संख्या के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पे है? तो सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले कक्षा एक के बच्चों की संख्या के मामले में शीर्ष स्थान पे बिहार है। नेक्स्ट है, भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण के चौथे राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक के संबंध में सही कथन बताना है। तो F S F S S A I का चौथा राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक हुआ, जिसमें बड़े राज्यों में तमिलनाडु को पहला स्थान प्राप्त हुआ है और बिहार को सोलहवां स्थान प्राप्त हुआ है। छोटे राज्यों में गोवा को पहला स्थान प्राप्त हुआ। ऑप्शन डी राइट रखना। नेक्स्ट है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा किस वर्ष तक हर खेत तक सिंचाई का पानी योजना को पूरा करने का निर्देश दिया गया है? तो हर खेत तक सिंचाई का पानी योजना जो है इसको निर्देश करने का नीतीश कुमार के द्वारा ये किस वर्ष तक जो है ये योजना पूरी हो जाएगी, तो इसका निर्देश दिया गया है 2025 तक। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में काला नमक चावल की खेती की जा रही है? काला नमक चावल इसकी खेती की जा रही है बक्सर जिले में। नेक्स्ट है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा किस जिले में तीन दिवसीय बाबा केवल धाम राज्य मेले का उद्घाटन किया गया? तीन दिवसीय बाबा केवल धाम राज्य मेला, इसका उद्घाटन किया गया समस्तीपुर में। सेट थ्री का पहला क्वेश्चन है, पूर्वी चंपारण जिले में कितने वर्ष से अधिक आयु के वृक्षों को गार्जियन ऑफ चंपारण का नाम देकर उसकी सुरक्षा का जिम्मा गांव के बुद्धिजीवी पंचायत के प्रतिनिधि एवं अधिकारियों को दिया गया है? तो पूर्वी चंपारण जो जिला है वहाँ पे गार्जियन ऑफ चंपारण का नाम दिया गया है। कितनी वर्ष के अधिक आयु के वृक्षों को? तो 50 वर्ष से अधिक आयु के जितने भी वृक्ष हैं उनको गार्जियन ऑफ चंपारण का नाम दिया गया है और उसकी सुरक्षा का जो जिम्मा है वो गांव के पंचायत के जो प्रतिनिधि और अधिकारी होते हैं उन सभी को दिया गया है। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार स्वास्थ्य विभाग ने नए सिरे से हर जिले में पुनः सास बहू बेटी अभियान को गति देने का फैसला किया है? तो बिहार राज्य सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने नए सिरे से हर जिले में सास बहू बेटी अभियान को गति देने का फैसला किया है। स्वास्थ्य मंत्री कौन है? तेजस्वी प्रसाद यादव। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? अतुल प्रसाद बिहार लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष हैं। सम्राट चौधरी बिहार विधानसभा परिषद के विपक्ष के नेता हैं और विजय कुमार सिन्हा जो है ये बिहार विधानसभा के विपक्ष के नेता हैं। सम्राट चौधरी विधान परिषद के विपक्ष के नेता हैं और विधानसभा के विपक्ष के नेता विजय कुमार सिन्हा हैं। लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष अतुल प्रसाद हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य के सरकारी विद्यालयों में गुणवत्तापूर्ण पढ़ाई सुनिश्चित कराने के लिए रोड मैप तैयार करने का निर्णय लिया है? तो बिहार सरकार के द्वारा राज्य के सरकारी विद्यालयों में गुणवत्तापूर्ण पढ़ाई सुनिश्चित करने के लिए रोड मैप तैयार किया गया।
नेक्स्ट है, अगस्त 2022 में बिहार के बिहार इंजीनियरिंग विश्वविद्यालय के पहले कुलपति बनाए गए हैं। तो बिहार इंजीनियरिंग जो विश्वविद्यालय है इसके पहले कुलपति कुलपति जो है ये सुरेश कांत वर्मा, सुरेश कांत वर्मा को बिहार इंजीनियरिंग विश्वविद्यालय का पहला कुलपति बनाया गया। नेक्स्ट है, हाल ही में सरकार ने मिथिला के निम्नलिखित में से किस उत्पाद को जीआई टैग दिया है? तो मिथिला के मखाना को जो है जीआई टैग मिला है। नेक्स्ट है, 2022 में छिहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर गांधी मैदान पटना में निकाली गई कुल नौ झांकियों में किस विभाग की झांकी को पहला स्थान मिला? तो स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर गांधी मैदान पटना में जो झांकियां निकाली गई थी, कुल नौ झांकियां निकाली गई थी, जिसमें पहला स्थान जो है कृषि विभाग की जो झांकी थी इसको मिला है। नेक्स्ट है, हाल ही में शुरू की गई मिशन गुणवत्ता अभियान किससे संबंधित है? मिशन गुणवत्ता अभियान सदर अस्पतालों में चिकित्सीय व्यवस्था से संबंधित है, मिशन गुणवत्ता। नेक्स्ट है, डुमरांव के वीर कुंवर सिंह कृषि महाविद्यालय के युवा वैज्ञानिक डॉक्टर प्रकाश सिंह ने किस फसल की नई किस्म हीरा की खोज की जिसका चयन राष्ट्रीय स्तर पर उत्पाद के लिए किया गया है? तो डुमरांव का जो वीर कुंवर सिंह कृषि महाविद्यालय, यहाँ के युवा वैज्ञानिक है डॉक्टर प्रकाश सिंह, इन्होंने जो है किस्म धान की एक किस्म है हीरा जिसकी खोज की है। हीरा किसकी किस्म है? धान की। नेक्स्ट है, मैथिली बाल कथा संग्रह उड़न छू के लिए साहित्य अकेडमी ने बाल साहित्य पुरस्कार 2022 से किसको सम्मानित किया है? डॉक्टर वीरेंद्र झा। डॉक्टर वीरेंद्र झा को मैथिली बाल कथा संग्रह उड़न छू के लिए साहित्य अकेडमी ने बाल साहित्य पुरस्कार 2022 दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Skoch state of governance ranking 2021 में बिहार का स्थान कितना है? तो बिहार का स्थान ग्यारहवां है Skoch state of governance ranking में। नेक्स्ट है, जनवरी 2023 में बिहार के नए महाअधिवक्ता की नियुक्ति किन्हें किया गया? नियुक्त बिहार के नए महाअधिवक्ता को नियुक्त किया गया जिनका नाम है पीके शाही। नेक्स्ट है, नीतीश कुमार ने अब तक कितनी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है? तो मुख्यमंत्री जो है श्री नीतीश कुमार आठवीं बार बन चुके हैं बिहार के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2022। राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2022 के बारे में कथन दिया गया है। इस पुरस्कार के लिए बिहार के दो शिक्षकों का चयन किया गया। नीसी कुमारी पटना के महादेव उच्च माध्यमिक विद्यालय खुसरूपुर में है और Saurabh Suman Lalit Narayan Lakshmi Narayan project girls high school Triveniganj में अध्यापन करते हैं। तो राष्ट्रीय शिक्षक जो पुरस्कार हुआ इसमें बिहार के दो शिक्षकों का चयन किया गया, एक है नीसी कुमारी और एक है सौरभ सुमन।
नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, अगस्त 2022 में किस जिले में भिखारियों के द्वारा खुद का एक अनोखा बैंक खोला गया है? तो भिखारियों के द्वारा मुजफ्फरपुर जिले में खुद का एक अनोखा बैंक खोला गया। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य ने पंचायत स्तर पर युवाओं के बेहतर स्वास्थ्य के लिए ओपन जिम खोलने की घोषणा की है? तो ओपन जिम बिहार राज्य के द्वारा खोला जाएगा, इसकी घोषणा करी गई है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने हाल ही में ड्राई हॉर्टिकल्चर या फिर शुष्क बागवानी स्कीम की शुरुआत की है? ड्राई हॉर्टिकल्चर या फिर शुष्क बागवानी स्कीम, इसकी शुरुआत बिहार सरकार ने करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 6 मई 2022 को बिहार के शिक्षा मंत्री के द्वारा नौवीं से बारहवीं कक्षा तक के छात्रों की सुविधा के लिए स्कूली शिक्षा में डिजिटल तकनीक को बढ़वा बढ़ावा देने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो बिहार के शिक्षा मंत्री के द्वारा मई 2022 में नौवीं से जो बारहवीं कक्षा तक के छात्र हैं इनकी सुविधा को बढ़ावा देने के लिए फीलो पोर्टल नामक जो है पोर्टल लॉन्च किया गया है, फीलो पोर्टल। नेक्स्ट है इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2021, इसके बारे में असत्य कथन बताना है। इनोवेशन इंडिया इंडेक्स 17 प्रमुख राज्यों में महाराष्ट्र को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ, ये कथन गलत है। बिहार का जो अंक है इसमें अंठावन है, इसके साथ बिहार पंद्रहवें स्थान पे है। पूर्वोत्तर और पहाड़ी राज्यों की श्रेणी में मणिपुर शीर्ष स्थान पे है। केंद्र शासित प्रदेश और शहर राज्यों की श्रेणी में चंडीगढ़ को शीर्ष स्थान मिला है। तो केंद्र शासित प्रदेशों में चंडीगढ़ को, प्रमुख राज्यों में बिहार को जो है पंद्रहवां स्थान मिला है, याद रखना बिहार का स्थान। पूर्वोत्तर और पहाड़ी राज्य जो है इसमें मणिपुर को शीर्ष स्थान दिया गया है। नेक्स्ट है स्वच्छता सर्वेक्षण 2022 में पटना की रैंक क्या है? स्वच्छता सर्वेक्षण 2022 में पटना का रैंक अड़तीसवां है। नेक्स्ट है बिहार सरकार ने बिहार सरकार ने बिहार सरकार ने कितने वर्ष से अधिक आयु के वृक्षों डाटा तैयार करके इनके संरक्षण की अनूठी पहल की है तथा इस सिलसिले में बिहार राज्य जैव विविधता परिषद ने बिहार हेरिटेज ट्री ऐप तैयार किया है। तो बिहार हेरिटेज ट्री ऐप जो है ये तैयार किया गया है बिहार सरकार के द्वारा। 50 वर्ष के आयु के जो भी वृक्ष हैं अधिक आयु के, इनका डाटा तैयार करना है, इसके लिए बिहार हेरिटेज ट्री नाम का ऐप लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार राज्य सरकार ने राज्य के अंदर की भ्रष्टाचार की सूचना देने वाले को इनाम देने तथा दोषी सिद्ध होने पे दोषी के अवैध कमाई का दो फीसदी हिस्सा देने का निर्णय लिया है। तो कौन सा राज्य है ये? बिहार राज्य सरकार के द्वारा भ्रष्टाचार की सूचना अगर आप दोगे तो इनाम दिया जाएगा और दोषी सिद्ध होने पे दोषी के अवैध कमाई का दो फीसद हिस्सा भी दिया जाएगा। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले के लंगट सिंह कॉलेज में स्थापित 106 साल पुरानी खगोलीय वेधशाला को यूनेस्को की लुप्त प्राय धरोहर सूची में शामिल किया गया है? तो बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के लंगट सिंह कॉलेज यहाँ पे स्थापित 106 साल पुराने खगोलीय वेधशाला को यूनेस्को की लुप्त प्राय धरोहर सूची में शामिल किया गया।
नेक्स्ट है, बिहार सरकार ने किस क्षेत्र की प्रसिद्ध रोहू मछली को भौगोलिक संकेत यानी कि जीआई टैग दिलाने के लिए केंद्र सरकार से संपर्क करने का फैसला किया है? तो बिहार सरकार के द्वारा जो रोहू मछली है, मिथिला की रोहू मछली, इसको जीआई टैग देने के लिए केंद्र सरकार से संपर्क करने का फैसला लिया है। नेक्स्ट है, थाईलैंड के पटाया में आयोजित पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल 2022 में बिहार के शटलर प्रमोद भगत और सुकांत कदम जो कि महाराष्ट्र के हैं, इनकी जोड़ी ने कौन सा मेडल जीता? तो इन्होंने गोल्ड मेडल जो है गोल्ड मेडल जीता है। थाईलैंड के पटाया में आयोजित हुआ था पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल 2022, इसमें बिहार के प्रमोद भगत और महाराष्ट्र के हैं सुकांत कदम, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता। नेक्स्ट है इंडिया स्किल 2021, इंडिया स्किल 2021 राष्ट्रीय प्रतियोगिता में बिहार ने चार स्वर्ण, दो रजत और पांच कांस्य सहित कुल ग्यारह पदक जीतकर पदक तालिका में कौन सा स्थान हासिल किया है? तो छठा स्थान हासिल किया है। इंडिया स्किल 2021 राष्ट्रीय प्रतियोगिता में बिहार का छठा स्थान मिला है। बिहार ने टोटल ग्यारह पदक जीते, जिसमें से चार स्वर्ण, दो रजत और पांच कांस्य। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से बिहार की किस राजनीतिक दल को मणिपुर में राज्य पार्टी का दर्जा मिला है? तो मणिपुर में राज्य पार्टी का दर्जा जो है ये जदयू को मिला है, बिहार की राजनीतिक दल है जदयू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार के 90 दिवसीय अभियान आज़ादी से अंत्योदय तक के तहत बिहार के कितने जिलों का चयन किया गया है? तो केंद्र सरकार का नब्बे दिवसीय अभियान जो है आज़ादी से अंत्योदय तक, इसके लिए बिहार के चार जिलों का चयन किया गया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसकी मदद से पटना में बिहार का पहला मल्टी लेयर ट्रम्पेट तैयार किया जाएगा? बिहार का पहला मल्टी लेयर ट्रम्पेट ये तैयार किया जाएगा आईआईटी दिल्ली की मदद से। नेक्स्ट है, दरभंगा के अमिताभ चौधरी का निधन हो गया, उनके संबंध में कथन दिए गए हैं। तो अमिताभ चौधरी जो है दरभंगा के, जिनका निधन हो गया, वे बीसीसीआई के पूर्व कार्यकारी अध्यक्ष रह चुके हैं और 2005 में वे झारखंड स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन के भी अध्यक्ष बने थे, अमिताभ चौधरी। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय संस्था है नाइट फ्रैंक इंडिया के द्वारा जारी India warehousing market report 2022 में वेयर हाउसिंग उपलब्धता वाले शहरों में बिहार के पटना को कौन सा स्थान हासिल हुआ है? तो बिहार के पटना पटना को जो है दूसरा स्थान हासिल हुआ है India warehousing market report. Next है, केंद्र सरकार ने किस राज्य की भिक्षावृत्ति निवारण योजना को मॉडल के रूप में स्वीकार किया है? भिक्षावृत्ति निवारण योजना ये बिहार की योजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इमरजेंसी रिस्पॉन्स सपोर्ट सिस्टम के संबंध में सही कथन बताना है। इमरजेंसी रिस्पॉन्स सपोर्ट सिस्टम, इसके तहत किसी भी आपात स्थिति में सहायता के लिए सिर्फ 112 नंबर डायल करना होगा। नीतीश कुमार के द्वारा इसे 6 जुलाई 2022 को लॉन्च किया गया। इसका कंट्रोल रूम पटना के राजवंशी नगर में बनाया गया है। ऑप्शन डी राइट होगा।
Next question, Bihar startup policy 2022 के तहत सीड फंड के रूप में कितनी राशि 10 वर्ष के लिए बिना ब्याज के युवा उद्यमियों को दिया जाएगा? तो बिहार स्टार्टअप जो पॉलिसी है 2022, इसके तहत 10 लाख रुपए जो है ये बिना ब्याज के युवा उद्यमियों को दिया जाएगा 10 वर्ष के लिए। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध लोक कलाकार रामचंद्र मांझी, जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये किस लोक नृत्य से जुड़े थे? प्रसिद्ध लोक कलाकार है रामचंद्र मांझी, जो कि सारण जिला के हैं, इनका हाल ही में मतलब मृत्यु हो गया। ये किस लोक नृत्य से जुड़े थे? तो ये जुड़े हुए थे लौंडा नृत्य से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नक्शा ऑनलाइन मंगाने की व्यवस्था लागू करने वाला बिहार देश का कौन सा राज्य बन गया है? नक्शा ऑनलाइन मंगाने की व्यवस्था लागू करने वाला बिहार देश का पहला राज्य बना है। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार विधानसभा के सत्रहवें स्पीकर कौन बने हैं? बिहार के विधानसभा के सत्रहवें स्पीकर अवध बिहारी चौधरी, अवध बिहारी चौधरी। नेक्स्ट है, बिहार के जफर कमाली को उनकी कविता हौसलों की उड़ान को किस भाषा के लिए बाल साहित्य पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? बिहार के जफर कमाली को उनकी कविता है हौसलों की उड़ान, इसको बाल साहित्य पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया। किस भाषा में है ये? उर्दू में। नेक्स्ट है, बिहार सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री ग्रामीण सोलर स्ट्रीट लाइट योजना 15 सितंबर 2022 से शुरू की गई। ये किस शहर से शुरू हुई है? पटना से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के मुख्यमंत्री ने डकरा नाला पंप नहर परियोजना को पुनर्जीवित करने के लिए निर्देश दिया है। ये परियोजना किस जिले में स्थित है? डकरा नाला पंप नहर योजना ये किस जिले में स्थित है? ये मुंगेर जिले में है। नेक्स्ट है, बिहार के कदवा कोसी नदी क्षेत्र में ग्रेटर एडजुटेंट स्टॉक गरुड़ की संख्या अब 600 को पार कर जाने का अनुमान है। ये किस जिले में पाए जाते हैं? ये भागलपुर जिले में है। बिहार के कदवा कोसी नदी क्षेत्र में ग्रेटर एडजुटेंट स्टॉक गरुड़ की संख्या अब 600 को पार हो जाने का अनुमान लगाया जा रहा है, भागलपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रामीण उद्यमिता और लोक कला को बढ़ावा देने के लिए ग्रामीण विकास विभाग के द्वारा बिहार सरस मेला 2022 का आयोजन किस जिले में किया गया? बिहार सरस मेला 2022 इसका आयोजन किया गया पटना में। नेक्स्ट है, किस योजना के तहत बिहार के किसान अब ओला उबर की तर्ज पे ट्रैक्टर समेत अन्य कृषि यंत्रों की ऑनलाइन बुकिंग कर उन्हें किराए पे मंगा सकते हैं? तो मुख्यमंत्री हरित कृषि संयंत्र योजना के तहत ओला और उबर की तर्ज पे ट्रैक्टर जो है वो मंगा सकते हैं, ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार बिहार सब्जी उत्पादन में देश में किस स्थान पर रहा? सब्जी उत्पादन में बिहार तीसरे स्थान पर रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में एक रिपोर्ट के अनुसार ई श्रम पोर्टल पे श्रमिकों के निबंधन के मामले में बिहार का रैंक क्या है? ई श्रम पोर्टल पे श्रमिकों के निबंधन के मामले में बिहार का जो रैंक है वो दूसरा रहा है। नेक्स्ट है, बिहार में महिलाओं की भागीदारी के मामले में पुलिस में आ, पुलिस में महिला भागीदारी के मामले में बिहार देश में किस स्थान पे है? तो पहले स्थान पे आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचायती राज दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा बिहार की कितनी पंचायतों को सम्मानित किया गया? पंचायती राज दिवस के अवसर पर बिहार के छः पंचायतों को सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के किस रेलवे स्टेशन को इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल ने ग्रीन रेलवे स्टेशन परियोजना के तहत सिल्वर रेटिंग प्रदान की है? तो भागलपुर रेलवे स्टेशन को जो है ये ग्रीन रेलवे स्टेशन परियोजना के तहत सिल्वर रेटिंग दिया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस शहर में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय महाबोधि सांस्कृतिक केंद्र का उद्घाटन किया गया? तो नीतीश कुमार ने अंतर्राष्ट्रीय महाबोधि सांस्कृतिक केंद्र इसका उद्घाटन किया है बोधगया में। नेक्स्ट है, हाल ही में आयोजित सत्रहवें फिल्म फेयर अवार्ड 2022 में बिहार के किस अभिनेता को सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो सड़सठवां जो फिल्म फेयर अवार्ड था इसमें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के रूप में पंकज त्रिपाठी को सम्मानित किया गया, जो बिहार के हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं सेट फोर पे। सेट फोर का पहला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में बिहार के किस जिले के प्रोफेसर अरुण कुमार झा को विश्व साहित्य शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया गया? अरुण कुमार झा, इनको विश्व साहित्य शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया गया, जो कि मधुबनी डिस्ट्रिक्ट से हैं ये अरुण कुमार झा। नेक्स्ट है, हाल ही में Nalanda dairy C S S mark पाने वाली देश की कौन सी डेयरी बन गई है? तो नाला नालंदा जो डेयरी है ये सी एस एस मार्क पाने वाली देश की पहली डेयरी बन गई है, नालंदा डेयरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तैंतीसवें east zone junior athletics championship 2022 के संबंध में सही कथन। तैंतीसवां east zone junior athletics championship, इसका आयोजन पाटलिपुत्रा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स पटना में हुआ। बिहार ने इसमें 18 स्वर्ण, 24 रजत और 21 कांस्य पदक के साथ कुल तिहत्तर मेडल जीता है। बिहार पदक तालिका में दूसरे स्थान पर रहा। तो ऑप्शन डी राइट होगा, सारे कथन सही हैं। नेक्स्ट है, बिहार के ऋतिक आनंद ने पटाया थाईलैंड में आयोजित छठा Asia Pacific deaf badminton championship के मिक्स डबल्स में कौन सा मेडल जीता है? तो इन्होंने गोल्ड मेडल जीता, ऋतिक आनंद। नेक्स्ट है, हाल ही में बिस्मिल्लाह खान अंतर्राष्ट्रीय सम्मान समारोह 2022 का आयोजन कहाँ पे किया गया? ये पटना में हुआ, बिस्मिल्लाह खान अंतर्राष्ट्रीय सम्मान समारोह। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार के पर्वतारोही ने लाहौल स्पीति की कनामो चोटी पे 328 फुट ऊंचा तिरंगा फहराया है। तो हाल ही में बिहार की पर्वतारोही हैं नंदन कुमार, इन्होंने लाहौल स्पीति की कनामो चोटी के ऊपर 328 फीट ऊंचा तिरंगा फहराया। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार पुलिस ने अपने चक्र ऐप के लिए निम्नलिखित में से किस संगठन के द्वारा स्मार्ट पुलिसिंग अवार्ड 2022 प्राप्त किया?
तो बिहार पुलिस ने अपने चक्र ऐप के लिए जो है स्मार्ट पुलिसिंग अवार्ड 2022 ये प्राप्त करा है एफ आई सी सी आई संगठन के द्वारा, चक्र ऐप। नेक्स्ट है, बिहार के एकमात्र tiger reserve Valmiki tiger reserve में किस तिथि से टाइगर सफारी का शुभारंभ किया जाएगा? टाइगर सफारी का शुभारंभ 1 नवंबर 2022 से किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस जिले के प्रज्वल पांडे को ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री ऋषि सुनक की कोर कमेटी में शामिल किया गया है? तो ब्रिटेन के नए जो प्रधानमंत्री ऋषि सुनक, इनकी कोर कमेटी में शामिल किया गया है प्रज्वल पांडे को। ये बिहार के सिवान जिले से हैं। नेक्स्ट है, हाल ही के घोषणा के अनुसार चेनारी में एथेनॉल प्लांट स्थापित किया जाएगा। ये किस जिले में है? तो चेनारी में क्या होगा? एथेनॉल प्लांट स्थापित होगा, ये रोहतास में है चेनारी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किन्हें हाल ही में अमेरिका में order of the long leaf pine सम्मान से सम्मानित किया गया? Order of the long leaf pine सम्मान, order of the long leaf pine सम्मान, इससे सम्मानित किया गया है स्वदेश चटर्जी को। नेक्स्ट है, बीसीसीआई की ओर से आयोजित होने वाली women's under 19 T twenty challenger trophy के लिए बिहार से किस एकमात्र खिलाड़ी का चयन किया गया है? तो यासिता सिंह, इनका चयन करा गया है। नेक्स्ट है, पीएम गति शक्ति योजना के तहत अत्याधुनिक कार्गो टर्मिनल का निर्माण अडानी ग्रुप के द्वारा बिहार में कहाँ किया जाएगा? तो गति शक्ति योजना के तहत कार्गो टर्मिनल का निर्माण जो है अडानी ग्रुप के द्वारा किया जाएगा बिहार के पूसा में। नेक्स्ट है, हाल ही में कितने सब मिस्टर इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 का खिताब जीतकर बिहार को गौरवान्वित किया है? तो हाल ही में मिस्टर इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 का खिताब जीत करके आ, किसने जीता है? तो ये जीता है नील आर्यन ठाकुर ने, mister India world wide. Next है, निम्नलिखित में से किस स्थान पे हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने जयप्रकाश नारायण की 15 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया? गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा जयप्रकाश नारायण की 15 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया है। ये किस स्थान पे? सीताब दियारा में। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश के इंदौर में हाल ही में दूसरी राष्ट्रीय पिकल बॉल चैंपियनशिप आयोजित की गई। बताएं कि बिहार के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है। तो मध्य प्रदेश के इंदौर में दूसरा राष्ट्रीय पिकल बॉल चैंपियनशिप आयोजित किया गया, जिसमें बिहार को दो स्वर्ण पदक मिला, दो रजत पदक मिला और दो कांस्य पदक मिला। नेक्स्ट आ जाते हैं, हाल ही में बिहार का कौन सा जिला पहला 100% डिजिटल बैंकिंग वाला जिला बन गया? 100% डिजिटल बैंकिंग जहानाबाद जो है ये बन गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में लालू प्रसाद यादव कौन सी बार राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष चुने गए हैं? तो लालू प्रसाद को राजद का राष्ट्रीय अध्यक्ष जो है वो चुना गया है बारहवीं बार।
नेक्स्ट है, बिहार के किस बॉलीवुड अभिनेता को चुनाव आयोग ने अपना नेशनल आइकॉन बनाया है? चुनाव आयोग ने अपना नेशनल आइकॉन जो है ये बनाया है पंकज त्रिपाठी को। नेक्स्ट है, बिहार राज्य का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहाँ बनाया जाएगा? बिहार का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क जो है ये पटना में बनाया जाएगा। नेक्स्ट है, स्वच्छता सर्वेक्षण 2022 में गंगा किनारे वाले शहरों की सूची में बिहार ने किस शहर, बिहार के किस शहर ने पहला स्थान हासिल किया? तो स्वच्छता सर्वेक्षण 2022 में गंगा किनारे वाले शहरों की सूची में जो पहला स्थान है वो हासिल किया है मुंगेर ने। नेक्स्ट है, छत पर बागवानी रूफ टॉप गार्डनिंग योजना की शुरुआत किस राज्य सरकार ने शुरू की? छत पे बागवानी जो करना है ये बिहार सरकार ने शुरू किया है। नेक्स्ट है, सभी पंचायतों में किसान चौपाल आयोजित करने के लिए नीतीश कुमार ने कौन सा अभियान शुरू किया? सभी पंचायतों में किसान चौपाल आयोजित करने के लिए नीतीश कुमार के द्वारा रबी महाअभियान 2021-22 शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की रिपोर्ट के अनुसार 2022 में बिहार के कौन सी नदी सबसे ज़्यादा प्रदूषित रही? तो बिहार की जो है सिरसिया नदी ये सबसे ज़्यादा प्रदूषित रही है। नेक्स्ट है, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के ने घोषणा की है कि वीर कुंवर सिंह का स्मारक उनके जन्म स्थान जगदीशपुर में बनाया जाएगा। ये किस जिले में है? तो वीर कुंवर सिंह का स्मारक जगदीशपुर में बनाया जाएगा। जगदीशपुर जो है ये कहाँ पे है? भोजपुर जिले में है। नेक्स्ट, बिहार के किस जिले के सबलपुर दियारे में मां गंगा की 101 मीटर ऊंची प्रतिमा स्थापित की जाएगी? सबलपुर दियारा, यहाँ पे क्या होगा? गंगा माँ की 101 मीटर ऊंची प्रतिमा स्थापित की जाएगी। ये किस जिले में होगा? तो ये पटना जिले में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नबीनगर पावर स्टेशन की तीसरी इकाई 660 मेगावाट से बिजली का उत्पादन शुरू किया गया है। ये बिहार के किस जिले में है? नबीनगर पावर स्टेशन औरंगाबाद में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिविल सेवा दिवस के अवसर पर नीतीश कुमार के द्वारा जल जीवन हरियाली अभियान के उत्कृष्ट क्रियान्वयन के लिए किस जिले को पहला जो है स्थान मिला है, प्रथम पुरस्कार प्रदान किया गया है? सिविल सेवा दिवस के अवसर पर नीतीश कुमार ने जल जीवन हरियाली अभियान के उत्कृष्ट क्रियान्वयन के लिए प्रथम पुरस्कार दिया है नालंदा जिले को। नेक्स्ट, देश भर में काम करने के लिए विदेश जाने वाले लोगों की संख्या के मामले में सभी राज्यों में बिहार का जो स्थान है वो कितने नंबर पे है? दूसरे स्थान पे है बिहार। देश भर में काम करने के लिए विदेश जाने, विदेश जो है ये बिहार से ज़्यादा लोग जाते हैं, दूसरे स्थान पे है बिहार। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार विधान परिषद के उपसभापति कौन बने हैं? बिहार विधान परिषद के उपसभापति रामचंद्र पूर्वे बने हैं। नेक्स्ट है, वर्तमान में पुलिस बल में सर्वाधिक महिलाओं वाला राज्य कौन है? वर्तमान में पुलिस बल में सबसे ज़्यादा जो महिलाएं हैं वो बिहार की हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में चर्चा में रहा वरना पर्व बिहार के किस जनजाति का एक प्रमुख त्यौहार है? वरना पर्व जो है ये बिहार का जो थारू जनजाति है यहाँ का एक पर्व है वरना पर्व। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से बिहार के किस स्थल को आउटलुक ट्रैवलर अवार्ड 2022 समारोह में सर्वश्रेष्ठ आध्यात्मिक स्थल का सम्मान दिया गया है? तो बिहार का बोध गया, बोध गया को जो है आउटलुक ट्रैवलर अवार्ड 2022 समारोह में सर्वश्रेष्ठ आध्यात्मिक स्थल का सम्मान मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो 2021 रिपोर्ट, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो 2021 का जो रिपोर्ट है इसमें आईपीसी के तहत दर्ज मामलों के आधार पर बिहार देश में सातवें स्थान पे है। जमीन संबंधी विवादों के मामले में बिहार देश में पहले स्थान पे है और सर्वाधिक हत्या मामले में बिहार दूसरे स्थान पे है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, बिहार की तर्ज पे देश में किस तिथि को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस मनाया गया? तो बिहार के तर्ज पे राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस जो है वो आ, मनाया गया पाँच अक्टूबर को। नेक्स्ट है, अहमदाबाद में आयोजित नेशनल गेम्स में बिहार रग्बी टीम को कौन सा पदक हासिल हुआ? नेशनल गेम्स अहमदाबाद में आयोजित हुआ जहाँ पे बिहार रग्बी टीम को जो है कौन सा पदक मिला है? कांस्य पदक। नेक्स्ट है, महिलाओं के खिलाफ अपराध के मामले में बिहार किस स्थान पे है? तो बिहार को छब्बीसवां स्थान है महिलाओं के खिलाफ अपराध के मामले में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में 2022 का बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार मिला है? 2022 का बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार डॉक्टर माधव हारा को मिला है। नेक्स्ट है, हाल ही में 13 नवंबर को पटना में नीतीश कुमार ने भारत के किस पूर्व प्रधानमंत्री की प्रतिमा का अनावरण किया? तो 13 नवंबर 2022 को पटना में नीतीश कुमार के द्वारा पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के प्रतिमा का अनावरण किया गया। नेक्स्ट है, हाल ही में आयोजित सैंतीसवें राष्ट्रीय जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप के डिस्कस थ्रो चक्का फेंक अंडर 18 में बिहार की किस महिला खिलाड़ी ने कांस्य पदक जीता है? तो सोनी कुमारी है, इन्होंने कांस्य पदक जीता है सैंतीसवें राष्ट्रीय जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आयोजित तैंतीसवां east zone junior athletics championship 2022 में बिहार की नीसी कुमारी ने कौन सा पदक जीता? तो नीसी कुमारी ने स्वर्ण पदक जीता है तैंतीसवें ईस्ट जोन जूनियर एथलेटिक्स में। नेक्स्ट है, 27 नवंबर 2022 को नीतीश कुमार ने किस शहर में गंगा जल आपूर्ति योजना की शुरुआत की? गंगा जल आपूर्ति योजना की शुरुआत जो है ये राजगीर नालंदा से करी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कोलकाता में आयोजित रग्बी पंद्रह प्रतिस्पर्धा में भारत ने बांग्लादेश को हराया है, इसमें बिहार के किस खिलाड़ी को मैन ऑफ द मैच चुना गया? तो कोलकाता में आयोजित हुआ था रग्बी पंद्रह प्रतिस्पर्धा जिसमें भारत ने जो है बांग्लादेश को हराया। इसमें मैन ऑफ द मैच जो है ये गौरव चौहान को मिला है जो बिहार के हैं।
नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार के किस जिले के विदेश्वर पाठक को निक्की एशिया पुरस्कार से सम्मानित किया गया? निक्की एशिया पुरस्कार से विदेश्वर जो पाठक हैं इनको सम्मानित किया गया है, जो कि वैशाली जिले के हैं। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में माँ सीता की अढ़ाई फीट की प्रतिमा का निर्माण होगा, जो विश्व में माता सीता की सबसे बड़ी प्रतिमा होगी? सीतामढ़ी में सीता माँ की जो है प्रतिमा का अनावरण किया जाएगा, जो विश्व की सबसे बड़ी प्रतिमा होगी। कितने फीट? दो सौ इक्यावन फीट। सॉरी मैंने ढाई फीट बोला था, दो सौ इक्यावन फीट। ओके, नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार में स्थित किस बिजली संयंत्र को स्वर्ण शक्ति अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो स्वर्ण शक्ति अवार्ड से सम्मानित किया गया है कहलगांव बिजली संयंत्र को। नेक्स्ट है, पद्मश्री से सम्मानित बिहार के लोकनायक व संगीतकार ब्रज किशोर दुबे का हाल ही में निधन हो गया। बताएं कि उन्हें किस वर्ष संगीत नाटक एकेडमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो ब्रज किशोर दुबे, इनका हाल ही में निधन हो गया, इनको संगीत नाटक एकेडमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था 2017 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बिहार के पैरा एथलेटिक शैलेश कुमार ने world para athletics grand prix में रजत पदक जीता। ये बिहार के किस जिले से हैं? तो जमुई से हैं शैलेश कुमार। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार दिव्यांग खेलकूद संघ के द्वारा क्रिकेट के अजगैबी नाथ कप 2022 का आयोजन किस जिले में किया जाएगा? बिहार दिव्यांग खेलकूद संघ के द्वारा क्रिकेट के अजगैबी नाथ कप अजगैबी नाथ कप 2022 का आयोजन भागलपुर जिले में होगा। लास्ट क्वेश्चन है आ, सेट फोर का, हाल ही में बिहार के किस जिले का नेशनल वाटर अवार्ड प्रदान किया गया है? हाल ही में बिहार के किस जिले को नेशनल वाटर अवार्ड प्रदान किया गया? तो पूर्वी चंपारण और गया, इन जिलों को नेशनल वाटर अवार्ड प्रदान किया गया है। सेट फाइव सेट फाइव का पहला क्वेश्चन है, विश्वविख्यात हरिहर क्षेत्र सोनपुर मेला का उद्घाटन कितने वर्षों के बाद 6 नवंबर 2022 को नीतीश कुमार के द्वारा किया गया? तो सोनपुर जो मेला है, सोनपुर मेला, इसका उद्घाटन किया गया, ये कितने वर्षों के बाद हुआ है? सत्रह वर्षों के बाद। हरिहर क्षेत्र सोनपुर मेला का उद्घाटन सत्रह वर्षों के बाद हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भुवनेश्वर में संपन्न दसवीं नेशनल स्कूली चेस चैंपियनशिप का खिताब अपने नाम कर राष्ट्रीय स्तर पर किसी भी आयु वर्ग में नेशनल स्कूली चेस चैंपियनशिप जीतने वाले बिहार के पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो मोहम्मद रेयान जो है ये भुवनेश्वर में संपन्न दसवीं नेशनल स्कूली चेस चैंपियनशिप में जो है इन्होंने पहला जीतने वाले ये पहले खिलाड़ी बने किसी भी वर्ग में, ठीक है, चेस चैंपियनशिप। नेक्स्ट, हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नर्सिंग के क्षेत्र के सर्वोच्च सम्मान फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड से बिहार के किस नर्स को सम्मानित किया? तो राष्ट्रपति जी के द्वारा नर्सिंग के क्षेत्र में सर्वोच्च सम्मान जो है फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड ये दिया गया है नाजिया परवीन को।
नेक्स्ट है, केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने बिहार की पहली एक सौ नवासी किलोमीटर आमस दरभंगा एक्सप्रेस वे की आधारशिला रखी। ये एक्सप्रेस वे बिहार के कितने जिलों से होकर गुजरेगी? तो ये गया, जहानाबाद, पटना, वैशाली, समस्तीपुर, दरभंगा और नवादा से होकर के गुजरेगा आमस दरभंगा एक्सप्रेस वे। नेक्स्ट है, नवंबर 2022 में किस राज्य सरकार ने ये घोषणा की कि अब सरकारी स्कूलों में पाँच दिन पढ़ाई और शनिवार को नो बैग डे होगा? नो बैग डे होगा हर सैटरडे को, तो ये घोषणा हुआ है बिहार में। नेक्स्ट है, गुवाहाटी असम में आयोजित सैंतीसवें नेशनल जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 के भाला फेंक प्रतिस्पर्धा के अंडर 14 वर्ग में बिहार के प्रदीप कुमार ने कौन सा पदक जीता? तो प्रदीप कुमार के द्वारा कांस्य पदक जीता गया गुवाहाटी असम में आयोजित सैंतीसवें नेशनल जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भाला फेंक प्रतिस्पर्धा के अंदर। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में राज्य के हर जिले में भूकंप क्लिनिक खोलने का फैसला किया है? भूकंप क्लिनिक खोलने का फैसला किया गया है बिहार सरकार के द्वारा। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने अल्पसंख्यक रोजगार ऋण योजना के तहत राज्य के अल्पसंख्यक लोगों को पाँच लाख रुपए तक का ऋण उपलब्ध कराने का फैसला लिया है? तो अल्पसंख्यक रोजगार ऋण योजना के तहत अल्पसंख्यक लोगों को पाँच लाख रुपए का ऋण उपलब्ध कराया जाएगा बिहार सरकार के द्वारा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस अभिनेता को बिहार राज्य निर्वाचन आयोग ने नगर निकाय चुनाव के लिए ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो मनोज वाजपेयी और पंकज त्रिपाठी को जो है नगर निकाय चुनाव के लिए ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है। ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट है, नई दिल्ली में आयोजित आरोग्य मंथन 2022 के दौरान हेल्थ केयर फैसिलिटी रजिस्ट्रेशन में किस राज्य को पहला स्थान का अवार्ड दिया गया? नई दिल्ली में आयोजित हुआ था आरोग्य मंथन 2022, इसके दौरान हेल्थ केयर फैसिलिटी रजिस्ट्रेशन में पहला स्थान हासिल किया है बिहार ने। नेक्स्ट है, बिहार के मधुबनी जिले के निवासी हैं, इनको अंतर्राष्ट्रीय संस्था ब्रिटिश लिंगुआ ने विश्व साहित्य शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया है। तो प्रोफेसर अरुण झा जो कि मधुबनी जिले से हैं, इनको अंतर्राष्ट्रीय संस्था ब्रिटिश लिंगुआ ने विश्व साहित्य शिक्षक पुरस्कार दिया है। नेक्स्ट है, वर्ष 2021-22 में आर्थिक विकास दर के मामले में बिहार 10.98% विकास दर के साथ पूरे देश में कितने स्थान पर रहा? तो तीसरे स्थान पर रहा है ये। नेक्स्ट है, गुजरात में आयोजित 36वें राष्ट्रीय खेल के संबंध में सही कथन बताना है। गुजरात में आयोजित 36वां राष्ट्रीय खेल, इसके संबंध में सही कथन बताना है। बिहार ने दो कांस्य पदक जीतकर पदक तालिका में इकतीसवां स्थान हासिल किया। रग्बी सात प्रतिस्पर्धाओं ने बिहार में बिहार ने दिल्ली को हराकर कांस्य पदक जीता है। बिहार की महिला नेटबॉल टीम ने कांस्य पदक जीता। ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट है, स्वच्छता ही सेवा के लिए निम्नलिखित में से किस राज्य को द्वितीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? स्वच्छता ही सेवा के लिए इसमें से बिहार को जो है द्वितीय पुरस्कार मिला है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, centre for monitoring Indian economy के द्वारा सितंबर महीने की रिपोर्ट के अनुसार बिहार 11.40% बेरोजगारी के साथ देश में किस स्थान पे रहा? Centre for monitoring Indian economy के द्वारा सितंबर महीने की रिपोर्ट के अनुसार बिहार जो है 11.14% बेरोजगारी के साथ देश में छठे स्थान पे रहा। नेक्स्ट है, पूर्व मध्य रेलवे का पहला गति शक्ति कार्गो टर्मिनल किस रेल मंडल में शुरू किया गया है? पूर्व मध्य रेलवे का पहला गति शक्ति कार्गो टर्मिनल जो है सोनपुर रेल मंडल में शुरू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के किस क्षेत्र में दुनिया का सबसे बड़ा कीट एटलस मॉथ मिला है? बिहार के किस क्षेत्र में? तो बिहार के वाल्मीकि नगर में दुनिया का सबसे बड़ा कीट एटलस मॉथ मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकतीसवां अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला, इकतीसवां जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला हुआ इसका आयोजन नई दिल्ली के प्रगति मैदान में किया गया। इस वर्ष बिहार, झारखंड और महाराष्ट्र को साझेदारी राज्य का दर्जा दिया गया। राज्यों की श्रेणी में बिहार पवेलियन को रजत पदक यानी कि दूसरा स्थान हासिल हुआ है रजत पदक के साथ बिहार पवेलियन को। ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे बिहार के खाद्य एवं हस्तशिल्प का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? तो बिहार के खाद्य एवं हस्तशिल्प का ब्रांड एम्बेसडर मैथिली ठाकुर को बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार की किस महिला खिलाड़ी ने न्यूजीलैंड में आयोजित जूनियर कॉमनवेल्थ पावर लिफ्टिंग प्रतियोगिता में छह गोल्ड मेडल अपने नाम किए? तो बिहार की हैं कृति राज सिंह, इन्होंने न्यूजीलैंड में आयोजित जूनियर कॉमनवेल्थ पावर लिफ्टिंग प्रतियोगिता में छह गोल्ड मेडल जीता। कृति राज सिंह। नेक्स्ट है, नवंबर 2022 में गोपालगंज और मोकामा विधानसभा चुनाव के संबंध में सही कथन बताना है। गोपालगंज और मोकामा विधानसभा चुनाव, गोपालगंज सीट पे भाजपा की कुसुम देवी ने जीत हासिल की, मोकामा सीट पर राजद की नीलम देवी ने जो है जीत हासिल किया। ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में किस शहर में फिल्म सिटी एवं अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम का निर्माण किया जा रहा है? तो बिहार के राजगीर में फिल्म सिटी और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम का निर्माण किया जा रहा है। नेक्स्ट है, बिहार में किस वर्ष तक टीबी उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया है? तो बिहार में 2025 तक टीबी उन्मूलन जो है इसका लक्ष्य रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि वर्तमान में बजट का 21% तक हिस्सा पढ़ाई पे खर्च हो रहा है, जिसे बढ़ाकर कितना परसेंट किया जाएगा? तो नीतीश कुमार के द्वारा कहा गया कि बजट का 21% तक जो हिस्सा है वो पढ़ाई पे खर्च हो रहा है, जिसको बढ़ा करके 25% किया गया, यानी कि बजट का 25% हिस्सा पढ़ाई पे खर्च होगा। नेक्स्ट है, बिहार सरकार के हर घर गंगा जल योजना के संबंध में सही कथन बताना है। हर घर गंगा जल योजना, इस योजना के पहले चरण की शुरुआत राजगीर, गया और बोधगया से हुई। दूसरा चरण 2023 में शुरू होगा, नवादा जिले को भी इसमें कवर किया जाएगा। इन शहरों में हर घर को प्रतिदिन 135 लीटर पानी उपलब्ध कराया जाएगा।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस केंद्रीय मंत्री ने पटना के ज्ञान भवन में Modi at the rate twenty सपने हुए साकार पुस्तक का विमोचन किया है? तो इस पुस्तक का विमोचन स्मृति ईरानी के द्वारा किया गया है पटना के ज्ञान भवन में। Modi at the rate twenty सपने हुए साकार। नेक्स्ट है, किस जिले को वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत मखाना उत्पादन के लिए पीएम अवार्ड से सम्मानित किया गया? मखाना उत्पादन के लिए पीएम अवार्ड से सम्मानित किया गया है किस जिले को? वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत जो है दरभंगा जिले को मखाना उत्पादन के लिए पीएम अवार्ड से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है, खुदाई में मिलने वाले अवशेषों के आधार पर प्राचीन पाटलिपुत्रा के बारे में और भी नई जानकारियां मिल सके, इसके लिए किसके परिसर में खुदाई का काम शुरू किया गया है? तो पटना म्यूजियम के परिसर में जो है खुदाई का काम शुरू हुआ है। नेक्स्ट है, बिहार में दहेज प्रथा और बाल विवाह के खिलाफ किसे ब्रांड एम्बेसडर बनाया जाएगा? तो स्कूली छात्र छात्राएं जो हैं इनको बनाया जाएगा। नेक्स्ट है, सैन मुद्रा में भगवान बुद्ध की सबसे बड़ी मूर्ति का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? तो बोधगया में हो रहा है ये। नेक्स्ट है, बिहार पर्यटन विभाग के द्वारा मुंडेश्वरी महोत्सव का आयोजन किस जिले में किया गया है? मुंडेश्वरी महोत्सव, इसका आयोजन जो है कैमूर जिले में किया गया। नेक्स्ट है, भारत में कुल पंजीकृत इलेक्ट्रिक वाहनों की संख्या के अनुसार बिहार का देश में कौन सा स्थान है? बिहार में, भारत में कुल पंजीकृत इलेक्ट्रिक वाहनों की संख्या के अनुसार बिहार का देश में चौथा स्थान है। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में राज्य का पहला फिश फीड मिल का निर्माण किया जाएगा? राज्य का पहला फिश फीड मिल, इसका निर्माण होगा रोहतास जिले में। नेक्स्ट है, हाल ही में आठ साल बाद भारत और नेपाल के बीच पैंसठ किलोमीटर लंबी रेल सेवा शुरू हुई है, इसका परिचालन बिहार के किस क्षेत्र से शुरू हुआ है? तो आठ साल के बाद भारत और नेपाल के बीच पैंसठ किलोमीटर लंबी रेल सेवा शुरू हुई, जिसका परिचालन जो है ये बिहार के जयनगर से शुरू हुआ। नेक्स्ट है, तेईस अप्रैल 2022 को वीर कुंवर सिंह की जयंती पे एक साथ कितने तिरंगा फहराकर विश्व रिकॉर्ड बनाया गया है? तो एक साथ अठहत्तर हज़ार दो सौ बीस तिरंगा फहरा करके वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया तेईस अप्रैल 2022 को। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार की राजलक्ष्मी का चयन सीनियर महिला क्रिकेट टी ट्वेंटी के लिए हुआ है, वो बिहार के किस जिले से हैं? तो बिहार की राजलक्ष्मी, इनका चयन किया गया है सीनियर महिला क्रिकेट टी ट्वेंटी के लिए, ये बिहार के सुपौल जिले से हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में संपन्न हुए बिहार हाफ मैदान दौड़ में पैंसठ वर्ष की उम्र के कौन से व्यक्ति प्रथम स्थान पर आए हैं? बिहार हाफ मैराथन दौड़ में पैंसठ वर्ष की उम्र के जो है व्यक्ति पहले स्थान पे आए हैं, हरिहर साहनी इनका नाम है।
नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार का पहला fire brigade training institute centre कहाँ खोला जाएगा? बिहार का पहला fire brigade training institute centre खुलेगा बीटा में। नेक्स्ट है, हाल ही में नीति आयोग के द्वारा जारी स्पेस एस्पिरेशनल एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम के डेल्टा रैंकिंग में बिहार के किस जिले ने देश में दूसरा स्थान प्राप्त किया? तो नीति आयोग के द्वारा जारी किया गया था एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम, या इसमें जो है दूसरा स्थान हासिल किया है गया जिले ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शेखपुरा जिले के किस खिलाड़ी का चयन ऑल इंडिया यूनिवर्सिटी गेम के लिए हुआ? तो ऑल इंडिया यूनिवर्सिटी गेम के लिए जो चयन हुआ है प्रियदर्शनी कुमारी और श्रुति रंजन का, शेखपुरा जिले के हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार के किस जिले में रामनवमी के अवसर पर पाँच लाख दीपों से भगवान श्री राम की भव्य आकृति बनाई गई? तो पाँच लाख दीपों से भगवान श्री राम की भव्य आकृति बनाई गई भागलपुर जिले में। ओके सॉरी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बिहार के किस जिले में पटना के बाद राज्य का दूसरा तारामंडल बनकर के तैयार हो गया है? तो पटना में सबसे पहला तारामंडल बना था, अभी दूसरा तारामंडल बनकर के तैयार हो गया दरभंगा में। नेक्स्ट है, 25 अप्रैल 2022 को विश्व मलेरिया दिवस के अवसर पर केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मंडाविया के द्वारा किस राज्य को मलेरिया उन्मूलन में उल्लेखनीय प्रदर्शन के लिए सम्मानित किया गया? तो बिहार को जो है आ, मलेरिया उन्मूलन के लिए सम, प्रदर्शन के लिए सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है, स्वच्छता सर्वेक्षण 2022 में 100 से अधिक निकायों वाले राज्यों की सूची में बिहार का स्थान। तो 100 से अधिक निकायों वाले राज्यों की सूची में बिहार का जो स्थान है वो ग्यारहवां है। नेक्स्ट है, हाल ही में पूर्वोत्तर भारत का सबसे बड़ा बॉटलिंग प्लांट बिहार के किस जिले में शुरू किया गया? भारत का सबसे बड़ा बॉटलिंग पॉइंट जो है ये शुरू किया गया है बिहार के बेगूसराय में। नेक्स्ट है, मिशन इंद्रधनुष 4.0 अभियान के दूसरे चरण के राज्य स्तरीय रैंकिंग में किस जिले को पहला स्थान मिला? मिशन इंद्रधनुष 4.0 अभियान के दूसरे चरण के राज्य स्तरीय रैंकिंग में पहला स्थान मिला है अररिया को। नेक्स्ट है, कोसी की किस सहायक नदी पे पन बिजली इकाई स्थापित करने को लेकर भारत और नेपाल के बीच समझौता हुआ? तो कोसी की जो सहायक नदी है अरुण कोसी, इस पे पन बिजली इकाई स्थापित करने के लिए भारत और नेपाल के बीच समझौता हुआ है। नेक्स्ट है, पूर्व मध्य रेल के अधिक राजस्व वाले टॉप थर्टी स्टेशनों की सूची में किस जंक्शन को पहला स्थान प्राप्त हुआ? टॉप थर्टी स्टेशनों की सूची में जो है पहला स्थान हासिल हुआ पटना जंक्शन को।
नेक्स्ट है, बिहार के सरकारी प्रारंभिक स्कूलों में पढ़ने वाले राज्य भर के छात्र छात्राओं के लिए पहली बार स्कूल रेडीनेस का विशेष अभियान चलाया गया। उस अभियान का नाम क्या है? चहक 2.0, चहक 2.0। नेक्स्ट है, बिहार में वर्तमान में क्रमशः कितने नगर निगम और नगर परिषद है? तो बिहार में वर्तमान में 19 नगर निगम और 88 नगर परिषद हैं। गाइस देखो मैं थोड़ा थोड़ी सी वो थक गई हूँ, इसलिए मैं जो है 5 सेट तक कंप्लीट कर रही हूँ, ठीक है। आप लोग प्लीज़ वीडियो को ढेर सारा प्यार देना प्लीज़। मैं नेक्स्ट वीडियो जल्द से जल्द अपलोड कर दूँगी जिसमें सेट 6 से लेकर के 10 होगा, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करो, ढेर सारा लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर अभी तक नहीं किया। Thanks for watching this video, take care guys.